Hello friends, welcome to back my channel. आज हम इस वीडियो में आपको कील मुहासे से छुटकारा पाने के घरेलू नुस्खे के बारे में बताएँगे कि कैसे आप घर बैठे अपने दाग धब्बे, कील मुहासे से छुटकारा पा सकते हैं। खूबसूरत चेहरा हर किसी को अच्छा लगता है। आप में से कई लोग चाहते होंगे कि उनके चेहरे के सारे दाग धब्बे मिट जाएँ और चेहरा एकदम बेदाग हो जाए, लेकिन हमारी ख़राब जीवन शैली और खान पान की वजह से अक्सर चेहरे पर कील मुहासे निकल आते हैं। वैसे तो बाज़ार में मुहासों की दवा, चेहरा साफ़ करने की दवाएँ आदि के नाम पर कई प्रोडक्ट बिक रहे हैं, लेकिन बेहतर होगा कि इन्हें अपनाने की बजाय आप मुहासे हटाने और चेहरा साफ़ करने की आयुर्वेदिक घरेलू उपाय अपनाएँ। आमतौर पर जब हमारी त्वचा पर मौजूद तेल ग्रंथियाँ बैक्टीरिया से संक्रमित हो जाती हैं तो मुहासे का जन्म होता है। हमारे शरीर में हथेलियों और तलवों को छोड़ ये तल, तेल ग्रंथियाँ पूरे शरीर की त्वचा पर मौजूद होती हैं। त्वचा के रोम छिद्र भीतर से ही इन तेल ग्रंथियों वाली कोशिकाओं से जुड़े होते हैं। यही रोम छिद्र सीबम पैदा करते हैं, जो त्वचा की खूबसूरती और उसके भीतर तेल संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। जब हमारे शरीर में हार्मोनल बदलाव होता है तो हमारी त्वचा की तेल ग्रंथियों में तेल संतुलन बिगड़ जाता है। इस संतुलन के बिगड़ने की वजह से ही हमारे त्वचा पर मुहासे नज़र आने लगते हैं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं मुहासा है क्या चीज़। मुहासे त्वचा की एक आम समस्या है। कील मुहासे ज़्यादातर हार्मोनल बदलावों या खान पान की गड़बड़ी के कारण निकलते हैं। कुछ आहार ऐसे होते हैं जिनको खाने से आपकी त्वचा खराब हो जाती है और कील मुहासों की समस्या शुरू हो जाती है। व्यक्ति का स्वास्थ्य वात, पित्त, कफ पर निर्भर करता है। ऐसे में पित्त और कफ के अधिक बढ़ जाने पर मुहासे की समस्या होने लगती है। मुहासों की समस्या चेहरे पर अधिकतर देखी जाती है, परंतु चेहरे के साथ साथ यह एक्ने पीठ और कंधों पर भी निकलती है। विशेष रूप से चेहरे पर, पीठ पर एक्ने ज़्यादा निकलते हैं। शरीर की हथेलियों और तलवे पर यह कभी नहीं होती हैं। यह लगभग चौदह वर्ष से शुरू होकर तीस वर्ष तक कभी भी निकल सकते हैं। ये निकलते समय तकलीफदायक होते हैं और बाद में भी इसके दाग धब्बे चेहरे पर रह जाते हैं। तो चलिए जान लेते हैं मुहासे कितने प्रकार के होते हैं। इनके अनेक प्रकार। ये गुलाबी रंग के ठोस दाने होते हैं जिनकी वजह से कभी-कभी दर्द भी होता है। फुंसी या दाना, ये छोटे दाने होते हैं। नोड्यूल्स, ये त्वचा पर थोड़ी गहराई में निकलते हैं। इनका आकार बड़ा होता है और इनकी वजह से दर्द भी होता है। सिस्ट, ये त्वचा पर ज़्यादा गहराई में निकलते हैं और इनकी वजह से दर्द भी हो सकता है। कई बार ये ठीक होने के बाद त्वचा पर दाग छोड़ देते हैं। वाइटहेड्स, ये बहुत छोटे होते हैं और आम तौर पर त्वचा के नीचे मौजूद होते हैं। ब्लैकहेड्स या स्पष्ट रूप से देखा जाता है, वे रंग में काले और त्वचा की सतह पर दिखते हैं। तो दोस्तों जानते हैं मुहासे क्यों निकलते हैं। आयुर्वेद के अनुसार शरीर में पित्त और कफ की अधिकता होने के कारण एक्ने निकलने लगते हैं। एक्ने निकलने के कुछ ऐसे कारणों के बारे में बताएंगे जिसको सुनकर आप आश्चर्य में पड़ जाएंगे। पिंपल एक्ने की समस्या अनुवांशिक हो सकती है। अगर आपके परिवार में किसी को बार-बार पिंपल होते हैं तो आपको एक्ने की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। बढ़ती उम्र के साथ शरीर में होने वाले हार्मोनल बदलावों की वजह से भी एक्ने होते हैं। खासकर महिलाओं को मासिक धर्म, गर्भावस्था और रजोनिवृत्ति के समय शरीर में होने वाले हार्मोनल बदलावों के कारण भी एक्ने हो सकते हैं। कभी-कभी तनाव, मिर्गी या मानसिक बीमारी से जुड़ी कुछ दवाओं के सेवन से भी एक्ने निकल सकते हैं। बेकरी के खाद्य पदार्थ और हाई शुगर वाले ड्रिंक्स का सेवन करने से भी एक्ने होते हैं। इसके अलावा प्रोडक्ट, ऑयली चीज़ें और जंक फूड के ज़्यादा सेवन से भी एक्ने हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं मुहासे के लक्षण। मुहासे या एक्ने फुंसी का ही एक रूप होते हैं, लेकिन इसके अलावा और भी लक्षण संकेत होते हैं। वाइटेस बंद छिद्रित छिद्र वाले, ब्लैकनेस खुले छिद्रित छिद्र वाले, छोटे लाल टेंडर बम्प। आइए दोस्तों एक्ने से बचने के उपाय बताते हैं।
अधिकांश लोग इस बात को लेकर परेशान रहते हैं, चेहरे के दाग धब्बे कैसे हटाएँ। दरअसल खान पान की आदतों में सुधार लाकर भी आप चेहरे के दाग धब्बे और कील मुहासे से छुटकारा पा सकते हैं। आइए जानते हैं कि पिंपल्स से बचाव के लिए हमें किन चीज़ों को अपने आहार में शामिल करना चाहिए, किनसे परहेज करनी चाहिए। पिंपल से बचने के लिए खाने में क्या खाएँ और क्या ना खाएँ। पहले जानते हैं क्या खाना चाहिए। हरे पत्तेदार सब्जियाँ, खीरा, शकरकंद, गाजर और शिमला मिर्च खाएँ। मौसमी फलों को अपने भोजन में शामिल करें। दही का नियमित सेवन करें। ग्रीन टी पिएँ। अखरोट, काजू और किशमिश का सेवन करें। अब जानते हैं क्या नहीं खाना चाहिए। ज़्यादा तेल वाली चीज़ें या जंक फ़ूड जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, नूडल्स आदि का ज़्यादा सेवन न करें। ज़्यादा मीठा खाने से परहेज करें। ऐसी चीज़ों से दूर रहें जिनमें ग्लिसेमिक की मात्रा अधिक होती है, जैसे सफ़ेद ब्रेड, सफ़ेद चावल, प्रोसेस्ड फ़ूड आदि। मुहासे हटाने और चेहरे साफ करने की दवा या क्रीम के उपयोग से परहेज करें और घरेलू उपायों से इन्हें ठीक करें। चलिए जानते हैं कि कौन कौन से घरेलू उपचार मुहासों के लिए फ़ायदेमंद है। चेहरे के दाग धब्बे और मुहासे हटाने के लिए बर्फ़ से करें सिकाई। एक छोटे बर्फ़ के टुकड़े को एक साफ कपड़े में लपेट लें और धीरे धीरे उसे अपने दाग धब्बे या मुहासे पे रगड़ें, लेकिन ध्यान रखें कि आप ज़्यादा देर तक बर्फ़ को मुहासे पर न रखें। टूथपेस्ट से करें मुहासे का इलाज। आप रुई में थोड़ा से टूथपेस्ट लेकर मुहासे पर लगाएँ। ऐसा करने से आपके मुहासे का आकार छोटा हो सकता है। ध्यान रहे कि सफ़ेद टूथपेस्ट का ही इस्तेमाल करें। चेहरे के दाग धब्बे हटाने के लिए मुल्तानी मिट्टी, गुलाब जल और नींबू का पेस्ट लगाएँ। मुल्तानी मिट्टी, गुलाब जल और नींबू के रस को मिलाकर एक पेस्ट बना लें। हाथ से इस पेस्ट को पूरे चेहरे पर सिर्फ मुहासे पर लगाएँ। इस पेस्ट को 10 से 15 मिनट तक लगा कर रखें, फिर पानी से धो लें। इसके नियमित उपयोग से चेहरे की चमक भी बढ़ती है। कील मुहासे की दवा है aloe vera gel. Aloe vera gel को 10 से 15 मिनट तक पिंपल पर लगा रहने दें, फिर सादे पानी से धो लें। यह पिंपल हटाने का सबसे आसान घरेलू उपाय है। चेहरा साफ करने और मुहासे हटाने की दवा है नींबू।
एक छोटी कटोरी में नींबू का रस निकाल लें और उस रस में रुई का छोटा सा टुकड़ा डुबो लें। सोने से पहले रुई से नींबू के रस को मुहासे वाली जगह पर लगाएँ। रात भर नींबू के रस को लगा रहने दें और अगले दिन सुबह उसे पानी से धो लीजिए। चेहरे के दाग धब्बे और मुहासे हटाने के लिए लगाएँ लहसुन का पेस्ट। लहसुन की कलियों का पेस्ट बनाकर उसमें थोड़ा से पानी मिला लें। इस पेस्ट को सीधे मुहासे के ऊपर लगाएँ। इस्तेमाल से पहले लहसुन का रस पानी में पूरी तरह से घुलने दें। इसके बाद ही तैयार हुए पेस्ट को मुहासे पर लगाएँ। पेस्ट को पाँच से दस मिनट तक लगा रहने दें और फिर पानी से धो लीजिए। मुहासे हटाने और चेहरा साफ करने की आयुर्वेदिक दवा है शहद। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए शहद का इस्तेमाल करना बहुत ही कारगर नुस्खा है। इसके लिए अपनी साफ उंगली से शहद को मुहासे पर लगाएँ। अब इसे 20 से 25 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ दें। फिर पानी से चेहरे को धो लें। ऐसा कुछ हफ्ते करने से आपको परिणाम नज़र आने लगेगा और चेहरा साफ होने लगेगा। इसके अलावा शहद, दालचीनी का पाउडर दोनों को मिलाकर मुहासे पर लगाएँ। मुहासे दूर करने में लाभ मिलता है। चंदन से करें कील मुहासों का इलाज। चंदन पाउडर में गुलाब जल को मिलाकर गाढ़ा पेस्ट तैयार करें। एक कटोरी में एक या दो चम्मच नारियल तेल डालकर उसे गुनगुना कर लें। अपनी उंगली से तेल को पिंपल पर लगाएँ। इसे इस इसे हर कुछ घंटों में लगाते रहिए। पिंपल से बहुत जल्दी आराम मिलता है। चेहरे के दाग धब्बे और मुहासे हटाने की दवा है नीम। नीम के पत्तों को सुखाकर पाउडर बना लें और बराबर मात्रा में मुल्तानी मिट्टी मिला लें। ज़रूरत के अनुसार इस मिश्रण में गुलाब जल मिलाकर पेस्ट तैयार करें। तैयार हुए पेस्ट को उंगली से पिंपल पर लगाएँ और इसे सूखने दें। जैतून के तेल पिंपल के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। सोने से पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से धोएँ। इसके बाद एक कटोरी में जैतून का गुनगुना किया हुआ तेल लें और उसे पिंपल पर धीरे धीरे लगाएँ। ग्रीन टी का सेवन पिंपल के लिए फ़ायदेमंद है। हर रोज़ एक से दो कप ग्रीन टी पीना सेहत और पिंपल के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। मुहासे हटाने के लिए करें ग्लिसरीन का उपयोग। आप दिन में दो से तीन बार पिंपल पर ग्लिसरीन लगा सकते हैं। कुछ घंटों के लिए पिंपल पर ग्लिसरीन लगा रहने दें और फिर पानी से धो लीजिए।
पपीता पिंपल्स के लिए फ़ायदेमंद होता है। पपीते के कुछ टुकड़े को अच्छी तरह से कुचल कर पेस्ट बना लें और अपने चेहरे को अच्छी तरह से धो लें और फिर इस इस पेस्ट को पिंपल्स पे लगाएँ। चेहरा साफ करने और मुहासे हटाने के लिए गर्म पानी से करें सिकाई। गर्म पानी के पास अपने चेहरे को ले जाएँ और सर के ऊपर एक तौलिया डालकर उसे ढक लें। ध्यान रहे कि चेहरे को गर्म पानी से ज़्यादा पास ना ले जाएँ। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी पिंपल्स, दाग धब्बे, झाइयाँ दूर करने के घरेलू उपाय के बारे में। तो आप लोग भी दवाइयों का इस्तेमाल ना करके घरेलू नुस्खे अपनाइए। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी आज की वीडियो? अच्छी लगी हो तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thank you.